चलिए तो बच्चों अब हम बात करते हैं एक्सरसाइज 3.5 के सेकंड के सेकंड क्वेश्चन की। इसमें क्या करते हैं हम लोग, देखिए के के किस मान के लिए आपको क्या करना है, के का मान ज्ञात करना है। क्लियर, यहाँ पे के का मान ज्ञात करना है किसके लिए, निम्न रैखिक समीकरण के युग्म का कोई हल नहीं है, कोई हल नहीं वाली कंडीशन वो दे रहा है और इस कंडीशन में आपको के का मान निकालना है और ये दो समीकरण आपको वो दे रहा है। क्लियर, तो यहाँ पे हम के का मान निकालने क्या करेंगे, यहाँ पे सॉल्यूशन लिखेंगे। ठीक है, ये जो समीकरण है ये, इसको सबसे पहले मैंने आपको बताया वज्रगुणन विधि सॉल्व करना होता है तो हम क्या है इसको इधर लेके आते हैं, तो वन को हम इधर लेके जाते हैं। क्लियर, तो यहाँ पे लिखते हैं इसको थ्री एक्स प्लस वाई, ये वन इधर आएगा तो क्या हो जाएगा माइनस का वन इक्वल टू क्या हो गया जीरो। क्लियर, ऐसे इसको करते हैं तो टू के minus one x plus k minus one और वाई बराबर क्या होगा, सॉरी ये इधर आएगा तो माइनस का टू के प्लस वन हो जाएगा, बराबर क्या हो गया जीरो। इसे दे देते हैं समीकरण नंबर एक और इसे दे देते हैं समीकरण नंबर दो। यहां तक बात समझ में आ गई, हमने कुछ नहीं किया, सिर्फ इनको यहाँ पे लेके आए हैं। क्लियर, अब क्या करेंगे, अब इन दोनों समीकरण की तुलना व्यापक समीकरण से करेंगे। तो दोनों समीकरण की तुलना करते हैं तो लिखेंगे क्या, समीकरण एक और दो की व्यापक समीकरण, कौन कौन से व्यापक समीकरण, A one x plus B one y plus C one बराबर जीरो और A two x plus B two y plus C two बराबर जीरो से तुलना करने पर। क्लियर, यहाँ पे इससे हम तुलना करेंगे तो क्या है यहाँ पे A one B one C one और A two B two C two की वैल्यू निकल के आएंगे। क्लियर, तो video को पूरा देखते रहिए, आपको क्लियर समझ में आएगा। यहाँ पे देखिए ए वन की वैल्यू, ए वन यानी कि पहले समीकरण का पहले में एक्स का मान, एक्स का गुणांक कितना है, तो यहाँ पे ए वन का जो मान होगा वो होगा तीन। कितना होगा ए वन का मान, तीन। ठीक है, और दूसरा बी वन, बी वन यानी कि वाई का गुणांक, वाई का गुणांक यहाँ पे कौन है, कुछ नहीं होता तो एक माना जाता है, तो यहाँ पे एक। देखो वाई के गुणांक में कुछ नहीं तो हमेशा एक मानो। ठीक है, और C one, C one, C one की वैल्यू बताइए, सी वन की वैल्यू माइनस का वन, क्या है माइनस का वन। यहां तक बात समझ में आ गई आपको। अब क्या करते हैं यहाँ पे, अब इसी तरीके से ए टू की वैल्यू निकाल, तो ए टू क्या है, ए टू देखिए दूसरे समीकरण टू के माइनस वन, टू के माइनस वन। अब टू के माइनस वन क्यों है, क्योंकि एक्स का गुणांक है। क्लियर, दूसरा बी टू की वैल्यू, बी टू की वैल्यू क्या है, ये वाली, यानी के माइनस वन। क्लियर, अब सी टू, सी टू की वैल्यू क्या होगी, देखिए माइनस का टू के प्लस वन, ये किसकी वैल्यू है, सी टू के। यहाँ तक बात समझ में आ गई, हमने A one B one C one A two B two C two की वैल्यू निकाल ली। अब क्या करेंगे हम यहाँ पे, कंडीशन कौन सी दी है, कोई हल नहीं, तो हम यहाँ पे कोई हल नहीं की कंडीशन लगाएंगे। निकाय का कोई हल न हो तब क्या होगा, बताइए क्या होगा जब निकाय कोई हल ना हो तो तब क्या होगा। तो कंडीशन होती है क्या, ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू और बराबर नहीं है सी वन बटे सी टू के। ये कंडीशन किसकी होती है, कोई हल नहीं की होती है। अब क्या करेंगे हम यहाँ पे इसकी वैल्यू को रख देंगे। क्या करेंगे, यहाँ पे वैल्यू को रख देंगे। तो मैं इसको मिटाल मिटाल रहा हूँ, आप लोग लिख लेना इसको, ठीक है। अब मैं मिटा दूं इसको, ये लीजिए, अब ये मिटाया। अब यहाँ पे देखो ए वन बटे ए टू, यानी कि ऊपर ए वन की वैल्यू नीचे ए टू की वैल्यू, तो तीन बटे टू के माइनस वन, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, तीन बटे टू के माइनस का वन। क्लियर यहाँ तक बराबर। बी वन बटे बी टू, यानी कि इसके बटे में ये, यानी वन अपॉन में के माइनस वन। क्लियर यहाँ तक। अब तीसरा, तीसरा क्या है यहाँ पे देखिए, सी वन बटे सी टू, सी वन बटे सी टू, तो माइनस का वन बटे में क्या आएगा, माइनस का टू के प्लस वन, ये है। क्लियर यहाँ तक। अब क्या करेंगे हम यहाँ पे, यहाँ पे लगा देंगे बराबर नहीं कर सकते। क्लियर। अब ये दो बराबर हो गए, तीसरा बराबर नहीं। अब क्या करते हैं हम इसको सॉल्व करते हैं। इसको क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। यहाँ पे हम के की वैल्यू निकालते हैं, तो के की वैल्यू निकालते हैं फर्स्ट एंड सेकंड से। किससे निकालते हैं, फर्स्ट एंड सेकंड से। यहाँ पे देखो इसको नाम दे दिया फर्स्ट, और इसको दे दिया सेकंड, और इसको दे दिया थर्ड। क्लियर यहाँ तक। अब क्या करते हैं हम लोग यहाँ पे देखिए वैल्यू को यहाँ से निकालते हुए फर्स्ट एंड सेकंड से करके देखते हैं, ठीक है। फर्स्ट एंड सेकंड से इसको सॉल्व करते हैं, तो फर्स्ट एंड सेकंड यानी कि थ्री अपॉन में टू के माइनस का वन, कितना, टू के माइनस का वन, और यहाँ पे देखिए बराबर वन अपॉन में यहाँ पे क्या आएगा, के माइनस का वन, क्या आएगा, के माइनस का वन। अब देखिए आप यहाँ पे क्या करना है हमको, इसका गुणा इसमें और इसका गुणा इसमें कर दिए। इसका इसमें करेंगे तो क्या आएगा, थ्री के, ये लीजिए मैं एक स्टेप और बढ़ा, three into k minus one, clear. इसका इसमें करेंगे तो बराबर आएगा टू के माइनस का वन, ये हो गया। अब क्या करते हैं यहाँ पे अंदर इसका गुणा कर देते हैं, तो ये अंदर गुणा करेंगे तो क्या आएगा थ्री के और यहाँ पे माइनस का थ्री बराबर, और यहाँ पे आएगा टू के और ये माइनस का वन, क्लियर। अब क्या करते हैं यहाँ पे थ्री के के वाले एक साइड कर लेते हैं, ये टू के इधर आएगा तो माइनस का टू के बराबर, ये माइनस का वन, ये क्या है माइनस का वन और ये है माइनस का थ्री, और इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस का थ्री हो जाएगा, किसका हो जाएगा प्लस का थ्री। अब बस आंसर आ गया, यानी कि यहाँ पे देखो थ्री के में से टू के गया तो क्या बचा के, और यहाँ पे प्लस माइनस माइनस तीन में से एक गया तो क्या आया दो, यानी के बराबर दो आपका क्या है आंसर है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ गया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, और आप जो भी सजेस्ट करना चाहते हो video या फिर video में जो भी कमी है उसको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए।